Sambit Patra, कांग्रेस सेकुलरिज्म की प्रहरी है। ओवैसी साहब कहते हैं कि हम भी सेकुलरिज्म चाहते हैं, लेकिन नफरत तो सिर्फ़ आप ही फैला रहे हैं।
अमीश भाई, मैंने बड़े ध्यान से सबको सुना, थोड़ा ध्यान से मुझे सुन लिया जाए। नंबर एक, अभी जरा ए I am I am के इस प्रवक्ता को मेरे बोलने के बाद याद दिला दीजिएगा कि आज से चंद दिनों पहले ही अमरावती में ए I am I am और शिवसेना की गठबंधन हुई है। दोनों मिलके उन्होंने वहां पर कॉरपोरेशन में गठबंधन किया हुआ है, समझा दीजिएगा। अमीश भाई, आ, आपको कैसे लगेगा अगर यूनाइटेड नेशन में एक निर्णय लिया जाए कि पाकिस्तान को बुला करके अब पाकिस्तान से हम सुनेंगे कि आतंकवाद कितना खराब होता है, आतंकवाद से क्या होता है। आज आप डिबेट में नफरत के ऊपर डिबेट कर रहे हैं और इसमें हेडमास्टर बन के आए हैं A I M I I am के प्रवक्ता, जिन्होंने कहा था सौ करोड़ वर्सेस पंद्रह करोड़, वो उसके हेडमास्टर बन के आए हुए हैं इस डिबेट में। ये वही अभी बोल रहे थे कि लैला और मजनू, मैं बताता हूं लैला कौन और मजनू कौन है। जहां तक ओवैसी जी का सवाल है, वो उनका नाम आज से मैं रखता हूं नफरती लैला। वो कोई लैला वाला नहीं है, वो नफरती लैला है और तुष्टिकरण उनकी मजनू है।
अब मैं मोदी जी के बारे में कुछ बोलूंगा तो आपको कैसा लगेगा?
ये लैला मजनू की जोड़ी है, तो नफरती लैला विद तुष्टिकरण मजनू।
नहीं नहीं नहीं, नहीं आप जो प्रेसिडेंट मौजूद नहीं है उनके बारे में आप नहीं बोल सकते।
और देखिए देखिए अमीश भाई, मैं बीच में बिल्कुल नहीं बोला था, ये मैं कुछ बहुत महत्वपूर्ण बातें रखना चाहता हूं।
अरे आप उन्हीं का नाम लेते हो हर बार। आपको ओवैसी लैला ही लगती है, इसलिए तो बोलते हैं कि मैं देश की लैला हूं और सब मेरे मजनू है।
मैं कुछ बहुत महत्वपूर्ण बातें रखना चाहता हूं अमीश भाई, मैं चिल्लाया नहीं था, मैं जरा शांति से बोल लूं,
आप महत्वपूर्ण
ठीक है, तीस सेकेंड आपके, फिर
आपकी अनुमति हो तो।
बातें रखिए ना।
फिर वारिस पठान की बारी।
हम हम यहाँ प्यार की डिबेट कर रहे हैं और ये नफरत पे चिल्ला रहे हैं इतनी जोर से। हाँ। देखिए नंबर एक अमीश भाई, यहाँ पर मैं याद दिला दूं, ये वही ए I am I am है जिसके असदुद्दीन ओवैसी ने कहा था ये भगवान राम कहाँ कहाँ जने थे, ये उनकी माँ कौशल्या ने जाके भगवान राम को कहाँ कहाँ जना था, यहाँ जना था, वहाँ जना था, और उसके बहुत ताली बजी थी, ठहाका मार के उन्होंने भगवान की राम का मजाक उड़ा, भगवान राम की माँ का मजाक उड़ाया था। ये वही ओवैसी है जिन्होंने कहा ये भाग्य लक्ष्मी कौन सी नई देवी आ गई, ये कौन सी देवी माँ है भाग्य लक्ष्मी, और फिर ठहाका लगा था और फिर ताली बजा था भाग्य लक्ष्मी का, भगवान भाग्य लक्ष्मी की मजाक लगाने से। तीसरी बार ये वही पार्टी है जिन्होंने पंद्रह मिनट पुलिस हटाने की बात की थी। ये वही पार्टी है, ओवैसी जी का वो बयान दिखाइए जिसमें कश्मीर में जब सात हमारे पुलिस अधिकारी शहीद हुए थे, उन्होंने कहा था ये तो सारे मुस्लिम अधिकारी हैं जो शहीद हुए हैं, हिंदू थोड़ी शहीद होता है।
ओके, जवाब, वारिस पठान जवाब।
आप बताइए ये वो लोग हैं और उनको डिबेट में बुलाया गया है, ये
वारिस वारिस
ये सरासर गलत बातें
नफरत पे थेसिस लिखेंगे,
वारिस वारिस
हैं,
ये यहाँ मैं
वारिस वारिस, मेरा एक सवाल, मेरा
ये सब सरासर जो
एडवाइस करेंगे बैठ के।
एक सवाल है आपसे वारिस
अरे
इल्जामात है
वारिस
मतलब ये कांग्रेस पार्टी तो
ये नहीं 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 नहीं, नहीं मैं बोलना चाहूंगा,
वारिस, ये कौन सा प्रेम प्रसंग
डाल डाल है और ये
ये
था?
ए I am I
एक सेकंड वारिस
सरासर बेबुनियाद इल्जामात है
बात बात है।
वारिस, ये कौन सा प्रेम प्रसंग था जिसमें जिसमें ये कौन सा प्रेम प्रसंग था जिसके अंदर ओवैसी साहब उत्तर प्रदेश जाते हैं और वहाँ पर एनकाउंटर के भी धर्म देखते हैं।
संबित पात्रा के।
वो पूरी लिस्ट निकालते देखिए सैंतीस परसेंट मुसलमानी, मुसलमान लोगों को मारा गया। यानी मुसलमान वो लोग जो कि अत्याचार कर रहे थे, लोगों को परेशान कर रहे थे, गैंगस्टर थे, उनको मारा गया। और उसमें तिरसठ परसेंट कौन थे, उसकी गिनती वो भूल जाते हैं।
देखिए अमीश भाई, ओवैसी साहब ने इंपेरिकल डेटा बताया कि एनकाउंटर जो यूपी में, ओवैसी साहब ने इंपेरिकल डेटा बताया कि यूपी में 2017 से 2020 के बीच में जो एनकाउंटर हुए उसमें 37 परसेंट जो एनकाउंटर हुए मुसलमानों के हुए, क्योंकि अठारह टका जो आबादी है मुसलमानों की है, तो ऐसा क्यों रहा है?
ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? ये कौन सा प्रेम प्रसंग था? बट why किसने पूछा था ये सवाल? किसी ने पूछा था?
उसमें लॉजिक था कि जब योगी चीफ मिनिस्टर के यूपी के असेंबली में खड़े होकर ये बोलते हैं कि अब हम रूल ऑफ लॉ नहीं मानेंगे, हम ठोक देने वाली आइडियोलॉजी को मानेंगे, तो ये तो रूल ऑफ गन से देश चलेगा क्या? हमने कहा संविधान के दायरे में रहकर आपको बात करनी चाहिए। और नफरत फैलती है ऐसी भाषाओं से, नफरत इसलिए फैलती है कि जब एक बच्चा जाता है मंदिर में पानी पीने, उसको मारा जाता है।
तो हर एनकाउंटर की जाँच होती है, हर एनकाउंटर की जाँच होती है कोर्ट द्वारा कि होती है कि नहीं होती। तो अगर कुछ गलत होगा तो कोर्ट पकड़ेगा।
अरे तो जिस नहीं नहीं सुनिए, उन्होंने ये तो कायदा कानून हमारे देश में चलेगा, हमारे देश में कायदा कानून चलेगा या blood thirsty cops, blood thirsty cops cold blooded murder करेंगे।
आप क्या चाहते हो कि आप क्या चाहते हो कि पुलिस ना ना तो उस मैं मानता, मैं उस ओके ओके अब वारिस भाई, वारिस भाई, वारिस भाई, वारिस भाई, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट वारिस भाई, waris waris Pathan, with all due respect, you quoted you quoted a you quoted you you quoted a word empirical data.
फिर एक काम करिए, पुलिस स्टेशन बंद कर दीजिए, एक काम करिए कोर्ट्स को बंद कर दीजिए, एक काम करिए। Amish भाई मेरी बात सुनिए,
Okay, hold on Waris Pathan, Waris hold on, you quoted a word empirical data.
yes yes Data है, डेटा है, डेटा है, यस।
I and I, I, I will be happy. People of India will be happy. Bharat के कोटि कोटि लोग आपको नमन करेंगे, आ, आपको नमन करेंगे कि आप उस इंपेरिकल डाटा में यह भी बताते, उसका इंपेरिकल डाटा भी बताते कि कितने लोगों को इन्होंने मारा, कितने पुलिस वालों को घायल करा, कितने पुलिस वालों को शहीद कर दिया इन लोगों ने।
तो क्या आप क्या चाहते हो, आप क्या चाहते हो पुलिस, पुलिस स्टेशन को बंद कर दिया जाए?
इंपेरिकल डाटा में यह भी बोलते, लेकिन आपके इंपेरिकल डाटा में सैंतीस परसेंट मुसलमान थे, वो गलत है।
आप क्या चाहते हो कोर्ट कचहरी को बंद कर दिया जाए? आप और आप ये बता
Sambit
मैं मैं 10
दो
Sambit Sambit thirty second,
सेकंड में जरा एम्पिरिकल
अमीश जी
sharp thirty seconds, sharp thirty second doctor Patra
डाटा पे कुछ बोलना चाहूंगा। हाँ हाँ देखिए अमीश भाई, मुझे तो बड़ा आश्चर्य लगा कि ये जो एनकाउंटर है, आतंकवादियों को पकड़ना है, उसमें एम्पिरिकल डाटा की बात हो रही है। मैं आपको एक चैलेंज देता हूं अमीश भाई, आप जरा एक एम्पिरिकल डाटा लगाइए कि पूरे विश्व में कितने परसेंटेज आतंकवादी कौन से धर्म के हैं, आप निकालिए जरा कौन से धर्म। मैं किसी धर्म का नाम नहीं लेता क्योंकि मैं इन चीजों में विश्वास नहीं करता। ये बाकी समय तो कहते हैं आतंकवाद का धर्म नहीं होता, और जब फांसी हो जाती है और जब गोली चल जाती है तो कहते हैं मरने वाला तो मुसलमान है। ये कैसे हो सकता है? मतलब आतंक करने वाला उसका धर्म नहीं होता और मरने वाला मुसलमान हो जाता है, ये कैसे हो गया?
ji.
मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है। आप एम्पिरिकल डाटा निकालिए, पूरे विश्व में बम फटा, किसी का गला कट गया, कहीं पर आतंकवाद की हमले हुए, कौन से धर्म विशेष के लोग करते हैं?
Okay okay Waris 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 Waris, empirical data, empirical data, thirty second, thirty second Waris, thirty second.
मैं विश्वास नहीं करता हूं, मैं तो मानता हूं धर्म नहीं होता। आप एम्पिरिकल डाटा निकालिए जरा, निकालिए जरा।
तो दोस्तों, अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखी है तो वीडियो जरूर थोड़ी बहुत आपको अच्छी लगी होगी, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और ऐसे ही वीडियो अगर आप और देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।